ये मैंने 250 ग्राम बासमती सेला राइस और 200 ग्राम शक्कर ली है। अगर आप मीठा अच्छा पसंद करते हैं तो जितना चावल लिया है उतनी ही शक्कर यानी 250 ग्राम शक्कर ले लें, नहीं तो 250 ग्राम चावल के लिए 200 ग्राम शक्कर परफेक्ट है। इसमें चावल बहुत ज़्यादा मीठा नहीं होगा और आपको कम मीठा भी नहीं लगेगा। अब चावलों को 4 से 5 बार अच्छी तरह से धोकर 1 घंटा भीगने के लिए रख देंगे। चावलों को भीगे हुए 1 घंटा हो गया है। अब एक बर्तन में लगभग 1.5 लीटर पानी गर्म करेंगे। इसमें एक चक्री फूल, 6 हरी इलायची, इलायची को खोलकर डालें और 4 लौंग डाल देंगे। अब क्वार्टर टी स्पून नमक और एक छोटा चम्मच घी डाल देंगे। इसमें मैं लगभग आधा छोटा चम्मच पाइनएप्पल एसेंस ऐड कर रही हूँ। आप केवड़ा एसेंस भी डाल सकते हैं। पाइनएप्पल फ्लेवर भी मीठे चावलों में बहुत ही अच्छा लगता है। इससे चावलों में हल्का सा पाइनएप्पल का फ्लेवर आएगा। अगर आपको थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर चाहिए तो चावलों को शक्कर के साथ पकाते वक्त 12 से 15 ड्रॉप्स डाल दें। पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। अब इसमें भीगे हुए चावल डाल देंगे। चावलों का एक्स्ट्रा पानी निकाल दें। अब चावलों को पूरा 100% तक पकाना है। इसमें एक कनी भी नहीं रहना चाहिए, नहीं तो शक्कर के साथ पकते वक्त ये हल्के से हार्ड हो जाएंगे। तो ये चावल पूरी तरह से पक गए हैं। अब पानी को ड्रेन कर लेंगे। अब भगोने में एक तिहाई कप घी गरम करेंगे। ये 85 एम एल का कप है। इसमें 2 इलायची खोलकर और 3 लौंग डालेंगे। अब चावल डालने के पहले थोड़ा सा क्वार्टर कप जितना पानी डाल दें। अब इसमें एक लेयर चावल की, फिर एक लेयर शक्कर की, इस तरह से 3 से 4 लेयर लगा देंगे। और ये शक्कर और चावल की लास्ट लेयर, थोड़े से आधा कप जितने चावल अलग रख लें। अब ढककर मीडियम फ्लेम पर 7 से 8 मिनट पकाएंगे। अब ये मैंने 3 कटोरियों में क्वार्टर कप जितना पानी डालकर इसमें रेड, येलो और ग्रीन फूड कलर डाला है। सभी कटोरियों में 2 छोटा चम्मच जितना उबला हुआ चावल डालकर 7 से 8 मिनट भीगा रहने देंगे। 7 से 8 मिनट हो गए हैं और शक्कर का पानी रिलीज़ हो गया है। अब हल्के हाथ से चावलों को मिक्स करेंगे। अब चावलों को थोड़ा साइड में करके इसे खुला ही मीडियम फ्लेम पर रखा रहने देंगे पानी के सूखने तक। तो शक्कर का पानी पूरा सूख गया है, बिल्कुल हल्का सा पानी है अभी इसमें। यहाँ मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं जिसमें बादाम स्लाइस में कटे हुए सूखा नारियल, काजू को मैंने 2 पीसेस में कर लिया है, थोड़े से कटे हुए पिस्ता लिए हैं और थोड़ी सी किशमिश ली है। ड्राई फ्रूट्स को चावलों के ऊपर डालकर हल्के हाथ से मिक्स करेंगे। इस स्टेज पर भी आप 4 से 5 ड्रॉप्स केवड़ा या पाइनएप्पल एसेंस की डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर कलर वाले चावल डाल देंगे। चावलों का एक्स्ट्रा पानी निकाल दें।
थोड़ी सी टूटी फ्रूटी डाल देंगे। लगभग 50 ग्राम ग्रेट किया हुआ खवा डाल देंगे। थोड़े से मीठे करौंदे डाल देंगे। अब ढककर लो फ्लेम पर पाँच मिनट दम देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और ये गर्मा गर्म दावतों वाला मीठा चावल बनकर तैयार है। और ये देखिए, चावल बिल्कुल खिले खिले बने हैं और अच्छी तरह से पक गए हैं। दिखने में ये चावल जितना ज़्यादा खूबसूरत और लजीज लग रहा है, खाने में आपको उससे भी ज़्यादा लजीज लगेगा। इसे मीठे करौंदे और थोड़े से खोया के साथ गार्निश करेंगे। तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करके ज़रूर देखिए और कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।